Hello everyone, hello hello, आपको आवाज़ आ रही है तो फटाफट एक बार मुझे बताइए थम्स अप करके कि आपको आवाज़ पहुंच रही है। जी ओके, तब तक मैं टेलीग्राम चैनल के ऊपर क्लास शेयर कर देता हूं ताकि बाकी बच्चे भी जुड़ जाएंगे और उनको नोटिफिकेशन भी पहुंच जाएगी। ये मैंने शेयर कर दिया जी टेलीग्राम चैनल के ऊपर भी क्लास, और जल्दी से जल्दी बताइए आवाज़ आ रही है। मैं सुन सुन भी लिया है मैंने, हाँ जी बिल्कुल आ रही है।
तब तक मैं टेलीग्राम चैनल।
गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग सबको, गुड इवनिंग। हम्म, एक सेकंड बस चलते हैं, स्टार्ट करते हैं, एक सेकंड रुकिए जी। गुड इवनिंग सबको, गुड इवनिंग। चले करते हैं जी स्टार्ट। हम्म, सो आज है हमारा सेशन, तो सेशन है आज हमारा सेट नंबर 5 और इस वीडियो को लेके आ रहा हूँ मैं। मेरा नाम है dr vipan goyal, जैसे आगे आप सब जानते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपका नाम, मेरा नाम सर्च कीजिए dr vipan goyal नाम, और इंस्टाग्राम के ऊपर भी आप मुझे यही फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल के साथ आप जुड़ सके, जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पे 1,19,000 बच्चे प्लस मेरे साथ जुड़े हुए हैं। क्योंकि हर लेक्चर की नोटिफिकेशन कई बार यूट्यूब से नहीं आती, तो हम जो है टेलीग्राम चैनल के ऊपर मैं शेयर करता हूँ, प्लस पीडीएफ वगैरह और प्लस जितने भी हमारे पेड कोर्सेज़ की जानकारी है वह सब कुछ आपके टेलीग्राम चैनल के ऊपर शेयर होती है। और, अ, मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं। The first is a 10,000 MCQ course, जिसमें हमने चैप्टर वाइज प्रॉपर तरीके से एमसीक्यू डिस्कस किए हैं, ठीक है। और यहाँ पे स्पेशल आईबी का भी फोल्डर है, और मैंने आपको बताया था कि मैं UPSC StatePCS के लिए भी फोल्डर बनाऊंगा और जल्दी बनाने वाला हूँ। 10 फरवरी को इसमें फोल्डर बन जाएगा वो, ठीक है, अलग से। और StatePCS के क्वेश्चंस भी उसके अंदर हम कवर करेंगे, और उसमें आएगा सेट 1, सेट 2, सेट 3, इस, इस तरीके से वो चीज़ जो है इसमें लिख के आएगी, क्लियर। और ये 10,000 एमसीक्यू कोर्स है। दूसरा हमारा जीएस कोर्स है, जिसके अंदर हमने थियरी जो है डिस्कस की हुई है पूरी की पूरी डिटेल में, और इसमें एक कूपन है वी आई पी 500, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और इसके अंदर स्पेशल 5 कूपन कोड लगा के आप डिस्काउंट ले सकते हो। और ये सभी कोर्सेज़ के ऊपर है हमारे, वैसे तो इसमें भी आप स्पेशल 5 लगा सकते हो। आप इन कोर्सेज़ को परचेज़ कहाँ से करोगे? Study IQ ऐप के ऊपर। Study IQ ऐप के ऊपर भी परचेज़ कर सकते हैं और वेब के ऊपर भी परचेज़ कर सकते हैं study I Q dot के, study I Q dot com के ऊपर। तो आपके ये दो जो कोर्सेज है दोनों के ऊपर चलेंगे, ऐप के ऊपर भी चलेगा और वेब के ऊपर भी चलेगा। कैसे करना है, जैसे ही आप इन दोनों चीज़ों को खोलते हो, Study IQ ऐप को डाउनलोड कर लो, जहाँ आप वेब पे देख लो। जैसे आप करते हैं तो आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज, यहाँ पे दिखेगा बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन होगा, इस व्यू ऑल के बटन को दबाना। जैसे आप दबाओगे तीसरे नंबर के ऊपर आपको दिखेगा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, और पांचवें छठे नंबर पे ऊपर नजर आ जाएगा आपको that is ten, G S course नजर आ जाएगा। जो भी कोर्स अच्छा लगता है आप परचेज कर सकते हैं, प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। ठीक है, चलिए जी फटाफट इसका आंसर देने की कोशिश कीजिए। पहली बात तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ये क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कीजिए। मैं जीएस का टीचर हूं, GS general study general awareness का, मैं मैथ्स का टीचर नहीं हूं, मैं कंप्यूटर का टीचर नहीं हूं। ऐसा है कि हाँ पढ़ा तो हम सब कुछ सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम कुछ भी पढ़ा दें। ठीक है, तो बस यही चीज़ है। वो <laughs> राजकुमार जी का डायलॉग है, मतलब जो पुराने राजकुमार जी एक्टर थे, ठीक है, जानी हम तो खाना खा के आए हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि कभी भी कुछ खा लें। ठीक है, तो मतलब ये है कि टीचर हैं तो पढ़ा सब कुछ सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि कुछ भी पढ़ा लें। ठीक है, ऐसा नहीं है। तो हम जीएस के टीचर हैं तो हम जीएस ही पढ़ाएंगे, ना हम कंप्यूटर आती है, ना हम कंप्यूटर पढ़ाएंगे, ना हम मैथ्स पढ़ाएंगे, ना हम रीजनिंग पढ़ाएंगे, ना हम हिंदी पढ़ाएंगे, ना पंजाबी पढ़ाएंगे, कुछ नहीं पढ़ाएंगे, सिर्फ हम जीएस पढ़ाएंगे बस। <laughs> हाँ, ये यूपी पीसीएस के लिए बिल्कुल जी, हम बिल्कुल उसके अंदर स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल उसके अंदर आपके टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स के अंदर मैं स्पेशल सीरीज़ लेके आऊँगा, उसमें आपको बताया जाएगा। आप जो है टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स परचेज कर सकते हैं, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। ठीक है, चलिए जी अब हम स्टार्ट करते हैं। चलिए जी आंसर देने की कोशिश कीजिए फटाफट। पहले तो वर्ड क्या बोल रहा है, इक्वेटोरियल फॉरेस्ट। जल्दी से जल्दी बताइए, इक्वेटोरियल फॉरेस्ट, इक्वेटोरियल फॉरेस्ट जिसे आप कहते हैं विषुवत वन। फर्स्ट ऑफ ऑल इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स के ऊपर क्वेश्चन पूछ रहा है, तो फटाफट आंसर देना है कि क्या आंसर बनेगा इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर का। ठीक है, चलिए जी देखिए क्या है। इक्वेटोरियल फॉरेस्ट का मतलब क्या होता है, इक्वेटर। इक्वेटर क्या होता है, जहां पे आपका जीरो डिग्री सर्कल, अगर हम अर्थ के ऊपर बात करते हैं तो zero degree circle is the zero degree is called equator, जिसे आप ग्रेट सर्कल के नाम से भी जानते हैं। और इक्वेटर के ऊपर जो है सनलाइट सीधी पड़ रही है, और सनलाइट तो पड़ती पड़ती है, और यहाँ पे आपके जो है टेम्परेचर कंडीशन हाई होती हैं और आपका रेनफॉल भी ज़्यादा हाई होती है। जब टेम्परेचर कंडीशन ज़्यादा होगी, रेनफॉल ज़्यादा होगी, तो इसका मतलब क्या होगा कि ह्यूमिडिटी भी वहाँ पे ज़्यादा होगी। ठीक है, सो ह्यूमिडिटी भी ज़्यादा होगी। तो बात यहाँ पे ये है कि इसके करैक्टरिस्टिक फीचर में क्वेश्चन पूछ रहा है कि इसमें क्या आंसर बनेगा, वो आपको देखना है। ठीक है, ब्राइटनेस थोड़ी सी कम करो।
और इसमें देखिए जी क्या कहता है, presence of the tall closely, closely set trees with crowns forming a continuous canopy. ध्यान से समझिए, मैंने आपको बताया बारिश तो होगी होगी, साथ के साथ क्या होगा, टेम्परेचर कंडीशन भी ज़्यादा होगी, ह्यूमिडिटी भी ज़्यादा होगी। तो ऑब्वियसली बात है वहाँ पे क्या होगा, ट्रीज जो होंगे बहुत ज़्यादा क्लोज होंगे, बिल्कुल क्लोज होंगे, क्योंकि बायोडाइवर्सिटी जैविक विविधता इतनी ज़्यादा होगी क्योंकि बारिश होती जा रही है वहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद कंटिन्यूस कैनोपी बनाएंगे, बिल्कुल बनाएंगे, दिखाता हूँ आपको फोटो, इस तरीके से होगा, ठीक है। So this is the equatorial forest, पूरे के पूरे घने वन होते हैं यहाँ पे, ठीक है, पूरे के पूरे घने वन होंगे यहाँ पे, बिल्कुल होंगे। दूसरा है coexistence of the large number of species, बिल्कुल स्पीशीज़ जो होंगी बहुत ज़्यादा होंगी, यानी कि वहाँ पे जो प्रजातियाँ होंगी बहुत ज़्यादा होंगी, ये भी पॉइंट सही है, ये भी पॉइंट सही है। थर्ड है presence of the numerous variety of epiphytes, epiphytes भी वहाँ पे ज़्यादा होंगे। एपिफाइट्स का मतलब होता है कि एक प्लांट के ऊपर कोई प्लांट अगर जी रहा है, मतलब कोई एक होस्ट प्लांट है उसके ऊपर कोई चीज़ जी रही है तो उसको हम एपिफाइट कहा जाता है। समझ आया आप लोगों को? हाँ, एपिफाइट कहा जाता है उसको, बिल्कुल एपिफाइट कहा जाता है। हाँ, समझ आया आप लोगों को? बिल्कुल जी। सो ये पॉइंट आपका, ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही है। तो इसका मतलब ये तीनों के तीनों पॉइंट आपके सही हैं और इसका आंसर क्या बनने वाला है, one two three is the correct answer. Just अगर आपको थोड़ा सा पता है इक्वेटर का वर्ड का मतलब क्या होता है, temperature high, humidity high, rainfall high, तो आप इसका इजीली आंसर निकाल पाओगे, क्योंकि टेम्परेचर होगा तो आपके पेड़ पौधे भी अच्छे होंगे वहाँ पे, और ह्यूमिडिटी भी होगी, और मतलब प्रॉपर तरीके से स्पीशीज़ का स्पीशीज़ भी ज़्यादा होंगी और रेनफॉल ज़्यादा हो रही है, तो ऑब्वियसली बात है अगर ये दोनों दोनों चीज़ें मिल रही हैं तो एट the end वहाँ पे क्या होने वाली है, स्पीशीज़ भी ज़्यादा होगी, बायोडाइवर्सिटी भी ज़्यादा होगी, प्लांट्स की कैनोपी भी बहुत ज़्यादा होगी और डेंस प्लांट होंगे वहाँ पे। क्लियर हो गया आप लोगों को जी। सो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर जी, डी ऑप्शन बनेगा। One two three is the correct answer, one two three is the right one. ये है आपके इक्वेटर वाले प्लांट्स। नेक्स्ट देखिए जी, directive principle of state policy. हाँ बिल्कुल, ये बच्चे ने सही बोला है, अखिल ने सही बोला है कि सनलाइट जो है वो बिल्कुल नीचे नहीं पहुंच पाएगी, बिल्कुल जो जो डेंस इतने ज़्यादा हो जाएंगे धरती के ऊपर नहीं पहुंच पाएगी। ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही कह रहे हो आप। जो सनलाइट है वो बिल्कुल नीचे तक नहीं जा पाएगी, बिल्कुल वो ऊपर ऊपर ही रह जाएगी, बिल्कुल। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, फटाफट आंसर बताइए। ओके, क्वेश्चन है directive principle of state policy has been adopted from which constitution. Directive principle जो है आपका पार्ट फोर के अंदर आता है, आर्टिकल 36 से 51 नंबर तक आते हैं, और ये हमने बोरो किए हैं कहाँ से, आयरलैंड कॉन्स्टिट्यूशन से। और इसका जो उद्देश्य होता है, ये पेपर में बहुत बार आता है, इसका उद्देश्य होता है वेलफेयर। अगर आपने सोसाइटी को वेलफेयर करवाना है उसके लिए, ठीक है, और प्लस आपका जो होता है social and economic democracy provide करना, इसका उद्देश्य है सोशल एंड इकोनॉमिक डेमोक्रेसी, इसका उद्देश्य होता है। क्लियर हो गया आप लोगों को, सोशल एंड इकोनॉमिक डेमोक्रेसी। ये थोड़ी सी ना नीचे वाली लाइट सेट करो, ये लाइट पड़ रही है मेरे को यहाँ पे।
उधर से भी लग रही है शायद, देखो यहाँ पे मेरे को फील हो रही है, ठीक है। सोशल एंड इकोनॉमिक, चलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। Social and economic democracy provide करना जो है आयरलैंड कॉन्स्टिट्यूशन से, ये जो हमने डायरेक्टिव प्रिंसिपल बोरो किए हैं इसका मेन उद्देश्य होता है। This is very important part, clear. So answer इसमें क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं पेपर में, यूपीएससी में बहुत बार पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल का एम क्या होता है पीछे, तो it the aim is welfare state और दूसरा social and economic democracy provide करना। और इस साल यूपीएससी के क्वेश्चन में भी यही सेम क्वेश्चन आया था कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल का उद्देश्य, तो उसमें ऑप्शन क्या था आपका, social and economic democracy provide करना, क्लियर। यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन से तो बहुत सारी चीज़ें ली हैं हमने, फंडामेंटल राइट, फंडामेंटल राइट लिए हैं हमने, और judicial review, independence of judiciary, ये सारा कॉन्सेप्ट हमने यहाँ से लिया है, प्रेम्बल वगैरह, रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन। ब्रिटेन से क्या लिया है, rule of law, rule of law, citizenship, single citizenship और बाई कैमरल लेजिस्लेचर और रिट वर्ड हमने यहाँ से लिया है ब्रिटेन कॉन्स्टिट्यूशन से। आयरलैंड भी हमने डिस्कस कर लिया। फ्रांस से हमने तीन वर्ड लिए थे, इक्वालिटी, लिबर्टी एंड फ्रेटर्निटी, जो हमारे प्रेम्बल के अंदर है, ये हमने यहाँ से लिया था। तो इसका क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, सी ऑप्शन। अगला बताइए, हम्म, अगला आंसर बताइए जी। सो, यहाँ पे बात कर रहा है कैपिटल अकाउंट और कैपिटल अकाउंट के बारे में बात कर रहा है, पूंजी खाता के बारे में बात कर रहा है। देखिए दो चीज़ें आपको समझनी है कि क्या समझनी है, इसको क्वेश्चन को समझ लो, फिर मैं आपको इसका आंसर भी बताऊंगा आपको, एक बार क्वेश्चन को देख लो, ठीक है। अब एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ क्या होता है कॉन्सेप्ट। जैसे हम कहते हैं कि बैलेंस ऑफ पेमेंट, एक होता है बैलेंस ऑफ पेमेंट और एक होता है आपका balance of trade, BOT. Balance of trade में हम सिर्फ बात करते हैं गुड्स की बात करते हैं, क्लियर, यानी कि वस्तुओं की बात करते हैं। बैलेंस ऑफ पेमेंट में हम करते हैं गुड्स और सर्विसेज की बात, गुड्स और सर्विसेज की बात करते हैं, क्लियर हो गया आप लोगों को। अब बात यहाँ पे यह है कि बैलेंस ऑफ पेमेंट में आपके दो तरीके के अकाउंट्स होते हैं, एक होता है आपका करंट अकाउंट। ये बैलेंस ऑफ पेमेंट पता है किसका है, ये देश का है, हमारी कंट्री का है, ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, करंट अकाउंट, दो तरीके के अकाउंट होते हैं, और एक होता है आपका capital account, capital account. Clear हो गया आप लोगों को, ठीक है। तो जो पेपर में क्वेश्चन है वो ये वाला है, इसके ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है, ये पेपर में ये भी आ सकता है, ये भी देखते हैं कि करंट अकाउंट में हम दो चीजों को आगे कंसीडर करते हैं, क्या, एक तो गुड्स को और एक सर्विसेज को। गुड्स को और सर्विसेज को कंसीडर किया जाता है। क्लियर हो गया आप लोगों को, गुड्स और सर्विसेज को करंट अकाउंट में हम करते हैं। यहाँ पे गुड्स का मतलब क्या आ गया, कुछ भी लेन देन, जो भी आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हो, लाइक लाइक फॉर एग्जांपल कार्स होगी, मोबाइल फोन हो गया, एनीथिंग, लैपटॉप्स हो गए, क्लियर, कुछ भी आप सेल परचेज कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, यहाँ पे गुड्स के अंदर आ जाएगा। और ये गुड्स भी आगे कौन सी हैं, विजिबल गुड्स हैं। गुड्स में भी यहाँ पे कौन सी हैं, विजिबल गुड्स, जो हमें दिखती हैं, जैसे कार हो गया, मोबाइल हो गया, लैपटॉप हो गया, ये सभी कुछ हमें दिखेगा। क्लियर हो गया। दूसरा आगे सर्विसेज, सर्विसेज में आपकी जो है, सर्विसेज के अंदर जो है आपका कौन सा पार्ट आता है, एक्चुअली इसको हम ऐसे भी कंसीडर कर सकते हैं, जस्ट ए सेकेंड, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, अरे एक मिनट रुकिए, हाँ, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ कि विजिबल, विजिबल में आपकी कार, फोन वगैरह ऐसे आ सकता है यहाँ पे, ठीक है। और एक होता है आपका आ, सर आ, जो है इनविजिबल चीज़ें, इनविजिबल। और इनविजिबल में क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी जो हमें दिखती नहीं है, लाइक फॉर एग्जांपल सर्विसेज, जैसे आपकी बैंकिंग सर्विसेज होगी, ठीक है, आप टीचिंग एजुकेशन हो गया, इतना ए, ए, मतलब फॉरेन से हमें पढ़ाए जा रहे हैं, हम भी पढ़ाते हैं, तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर देखने को आपको मिलेंगी। क्लियर हो गया। इनकम, इनकम क्या हो सकता है, प्रॉफिट, प्रॉफिट हो सकता है किसी भी टाइप का, डिविडेंड हो सकता है, ठीक है, डिविडेंड, डिविडेंड अगेन आपका क्या होता है, प्रॉफिट होता है जो आपका शेयर्स के ऊपर मिलता है। और यहाँ पे क्या हो सकता है, इंटरेस्ट भी हो सकता है, इंटरेस्ट भी हो सकता है यहाँ पे। क्लियर हो गया आप लोगों को। तो इनकम इस तरीके से कंसीडर हो जाएगी यहाँ पे। और एक होता है आपका रेमिटेंसेस, रेमिटेंसेस, रेमिटेंसेस क्या होता है कि अगर सपोज करो कि आप बाहर के देश में रहते हो, आपकी कंट्री से मतलब आपकी फैमिली से कोई बाहर देश में रहता है तो वो हमें पैसे भेज रहा है, लाइक फॉर एग्जाम्पल डोनेशन हो सकता है यहाँ पे, ठीक है, गिफ्ट हो सकते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें किसके अंदर आती है, इनविजिबल चीज़ों के अंदर। और ये सारी चीज़ें हम किस में कंसीडर करते हैं आपका, ये सारी चीज़ें कंसीडर करी जाती हैं आपके करंट अकाउंट में, ओनली करंट अकाउंट में, क्लियर, जिसमें आपका लेखा जोखा प्रॉपर तरीके से चलता है। दूसरा जो कैपिटल अकाउंट में, कैपिटल अकाउंट में हमेशा लॉन्ग टर्म फंड्स की बात होती है। मैंने आपको हमेशा बताया कि जब भी कैपिटल वर्ड आ गया तो वहां पे लॉन्ग टर्म वर्ड आएगा ही आएगा, क्लियर। लॉन्ग टर्म फंड्स की बात हो रही है, यहां पे कौन कौन सी चीजें आएंगी आपकी, जैसे कि आप सपोज करो आईएमएफ से पैसा मांग लेते हो, वर्ल्ड बैंक से पैसा मांग लेते हो, एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो गया आपके देश के अंदर, एफआईआई फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जिसे आप फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट भी आप कहते हैं, ठीक है, तो ये पैसा आ सकता है। और क्या आ सकता है, एक एक्सटर्नल कमर्शियल बोरिंग, मतलब फॉर एग्जांपल आपने किसी देश से पैसा मांग लिया, आईएमएफ वर्ल्ड बैंक से तो मांगा ही मांगा, किसी से देश से भी पैसा मांग लिया, जापान से मांग लिया, यूएस से मांग लिया, ये सारा पैसा इसमें आएगा। और प्लस एक चीज़ और आपको बताता हूँ, एनआरआईज के जो अकाउंट आएंगे, एनआरआई का जो अकाउंट होगा वो भी किसमें होगा, कैपिटल अकाउंट में कंसीडर किया जाएगा। यहाँ पे अगर आप डोनेशन दे रहे हो, गिफ्ट दे रहे हो और कुछ आप रेमिटेंसेस, कुछ पैसा वैसे भेज रहे हो, ठीक है, एज ए गिफ्ट तौर के ऊपर, तो आपका वो किस में कंसीडर किया जाएगा, आपका इसमें। लेकिन अगर आप प्रॉपर तरीके से अकाउंट्स में चल रहा है काम आपका, तो that is NRI वाला पैसा कैपिटल अकाउंट में आएगा। तो these are the capital account वाला पार्ट, क्लियर। जो पेपर में क्वेश्चन है अभी हमारा वो इसके ऊपर है, तो इसको देखते हैं, इसको कंसिडर करते हैं कि क्या आएगा। तो देखो जी क्या आएगा इसके अंदर, इसमें देखो जी क्या आएगा। फॉरेन लोन्स यानी कि विदेशों से पैसा कैपिटल अकाउंट का पार्ट है, ये बिल्कुल सही है जी। दूसरा जो एफडीआई होता है, ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही है। प्राइवेट रेमिटेंसेस नहीं, ये मैंने आपको बताया था कि करंट अकाउंट का पार्ट है, ठीक है, ये नहीं आएगा, ये गलत हो गया। पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट जिसे आप कहते हैं एफआईआई फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर और एफपीआई फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट कहा जाता है, तो ये भी इसमें आएगा। वन टू फोर बनेगा right answer, one two four is the correct answer, answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा right answer, B option. Clear हो गया आप लोगों को, बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। समझ आया?
समझ आया? <laughs> ठीक है, समझ आ गया आप लोगों को जी, क्लियर सबको? चलिए आगे आंसर चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला बताइए, एटॉमिक नंबर जो होता है एटम का वो किस चीज से हम बताया जाता है? एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर क्या होता है? एटॉमिक नंबर क्या होता है ध्यान से समझाना, the number of electron और proton present in an atom is called आपका एटॉमिक नंबर होता है। ठीक है, एटॉमिक नंबर ये होता है, परमाणु संख्या ये होती है। एक होता है मास नंबर। मास नंबर क्या होता है? मास नंबर होता है number of proton plus number of neutron, उसको हम क्या कहते हैं? मास नंबर, जिसे आप कहते हैं द्रव्यमान संख्या कहा जाता है, द्रव्यमान संख्या। क्लियर हो गया आप लोगों को? एटॉमिक नंबर होता है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन। लेकिन जब भी आपको कंसीडर आ जाए इस तरीके से और पेपर में ऑप्शन ऐसे आ जाए, इलेक्ट्रॉन भी प्रोटॉन भी ऐसे आ जाए, तो हम इसको मेनली कंसीडर क्या करते हैं? The number of proton. ध्यान रखना, नंबर ऑफ प्रोटॉन को कंसीडर किया जाता है इस केस के अंदर, तो इसीलिए हमारा आंसर क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। इस क्वेश्चन में हम इलेक्ट्रॉन ना टिक करके प्रोटॉन डिस्कस करेंगे। क्यों? अब आप कहेंगे कैसे सर, ये कैसे हो सकता है? फॉर एग्जाम्पल हम डाल देते हैं का, कार्बन का ऐसे आपका ये होता है, आपको सिंबल पता है, कार्बन का एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर होता है छः, और ये कितना हो, क्या हो गया? मास नंबर हो गया। और मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको बताया था अगर हम न्यूट्रॉन निकालते हैं, अगर हम न्यूट्रॉन निकालते हैं तो न्यूट्रॉन कैसे निकलते हैं? Mass number minus atomic number, ये सबको पता है, mass number minus atomic number, द्रव्यमान संख्या माइनस परमाणु संख्या। अब एक चीज बताओ, यहाँ पे क्या होता है, मास नंबर क्या होता है? Number of proton plus number of neutron, clear. और यहाँ पे क्या है आपका? एटॉमिक नंबर। अगर मैं इसको प्रोटॉन इसको कंसीडर करूंगा तभी आपका प्रोटॉन और प्रोटॉन कटेगा, तभी हमें क्या आएगा? न्यूट्रॉन आएगा। तो इसीलिए हम इसको क्या कंसीडर कर लेते हैं, मेनली प्रोटॉन कंसीडर करते हैं, लेकिन otherwise definition is number of electron और proton present in an atom. जब ऐसा केस आएगा तो इसके अंदर हम बी ऑप्शन को टिक करेंगे, तो ध्यान रखना है आपको। क्लियर हो गया आप लोगों को, समझ आ गया आप लोगों को? ठीक है, बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। ठीक है, हमसे प्यार करने वाले तो धोखा खाएंगे, ठीक है, सो प्यार अपने आप से कीजिए तो मेरे से मत कीजिए, ठीक है, मेरे से तो धोखा ही मिलेगा तो मत कीजिए प्यार, ठीक है, सो बहना, ठीक है, मत कीजिए प्यार। <laughs> और अगर भैया भी है तब भी, ठीक है, अपने आप से कीजिए प्यार। और सबसे सेल्फ लव बहुत अच्छा लव है, प्यार अपने माता पिता से प्यार कीजिए। <laughs> और मेरे को प्यार करने वाले हैं। <laughs> सो दिल नहीं तोड़ना चाहता मैं आपका। चलिए जी, अगला आंसर बताइए फटाफट, अगला आंसर बताइए फटाफट। <coughs> आंसर बताइए फटाफट। मुराल पेंटिंग जो होती हैं वो क्या होती हैं, मुराल पेंटिंग्स क्या होती हैं ये आपको बताना है। इनमें से कौन सी मुराल पेंटिंग्स है ये फटाफट बताइए जल्दी से जल्दी। First of all mural paintings का मतलब क्या होता है मैं आपको दिखाता हूं, फिर आपको कंसीडर किया जाएगा इस क्वेश्चन को। मुराल पेंटिंग्स इस तरीके से होती हैं आपकी, ठीक है, जिसमें एक मतलब जो बोर्ड होता है गत्ता, गत्ता टाइप, ठीक है, उसके अंदर ये पेंटिंग्स होती हैं और इसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के जो होती हैं आपकी इमेजेस लगी होती हैं। लाइक फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे रिलीजियस भी हो सकती हैं, ठीक है, ये दरबार की भी हो सकती है, कोई मोनूमेंट्स हो गया, कोई आपका दृश्य हो गया आपका उसके अंदर, लाइक फॉर एग्जांपल कोई महल के अंदर कोई दृश्य हो गया, क्लियर। हिस्टोरिकल प्लेसेस की आपकी फोटोज हो सकती हैं ये, this is very important part, clear. Hunting की हो सकता है, किसी के डेथ सीन की हो सकता है, कोई फुनरल हो रहा है, जो मतलब कोई किसी को दफनाया जा रहा है, किसी को जलाया जा रहा है, उसकी कोई पेंटिंग्स हो सकती है, ये आपको ध्यान रखना। क्लियर हो गया आप लोगों को, ये चीज़ ध्यान रखनी है। So this is called mural paintings, clear. अब मुराल पेंटिंग्स में इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि इसमें कौन सी चीज़ इसके अंदर आती है, ये आपको बताना है। जल्दी से जल्दी बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन बनेगा। अब यहाँ पे देखिए जी, वर्ड ध्यान ध्यान से समझना है। यहाँ पे लिखा हो अजंता केव्स। अजंता केव्स बिल्कुल आपकी मुराल पेंटिंग्स है, क्योंकि मैंने आपको बताया था अजंता पेंटिंग जो होती हैं आपकी फ्रेस्को पेंटिंग्स होती हैं और इसके अंदर आपका ब्लू कलर देखने को आपको मिलता है, ब्लू कलर। क्लियर हो गया आप लोगों को। तो ब्लू कलर का जो है मेन फीचर आता है इसके अंदर, किसका, किसके अंदर, that is in the Ajanta caves के अंदर। समझ आया आप लोगों को, समझ आया आप लोगों को जी? Sorry sorry it's a absent, एक सेकंड रुकिए, एक सेकंड रुकिए। इसके अंदर जो है आपका, इसके अंदर सॉरी रेड कलर आपको दिखता है और यहां पे कंप्लीट एब्सेंस होती है ब्लू कलर की। Absence of blue colour is there, absence of blue colour. Clear हो गया आप लोगों को। तो फ्रेस्को जो है आपका रेड कलर है यहाँ पे, this is very important question. और अजंता केव्स के अंदर जो हमें देखने को आपको मिलता है मेनली आपका बुद्ध भगवान के चीज के लिए मिलती है। और यहाँ पे जातक टेल्स लिखी हुई हैं, जातक टेल्स, जातक मतलब क्या होता है, the previous birth of Buddha भगवान, ठीक है, जो पुराने जन्म है बुद्ध भगवान के वो। और इसके अंदर 29 केव्स हैं, उनतीस की उनतीस केव जो हैं बुद्ध भगवान के लिए हैं, बुद्धिस्ट धर्म के लिए हैं। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका, मतलब पहला ऑप्शन तो आपका बिल्कुल सही है। दूसरा आ जाओ लिपाक्षी टेम्पल। अगर आपको याद हो लिपाक्षी टेम्पल हमने हाल फिलहाल में डिस्कस किया था। लिपाक्षी टेम्पल जो है विजयनगर इंपायर के टाइम पे बना था, विजयनगर इंपायर के टाइम पे बना था, आंध्र प्रदेश के अंदर देखने को आपको मिलता है, आंध्र प्रदेश के अंदर। और अजंता केव्स कहाँ पे है, महाराष्ट्र के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर, क्लियर। और लिपाक्षी टेम्पल यहाँ पे आंध्र प्रदेश में सबसे बड़ा लार्जेस्ट नंदी, नंदी भगवान जो हम कहते हैं, तो वो आपका लिपाक्षी टेम्पल में देखने को आपको यहाँ पे मिलता है। क्लियर हो गया आप लोगों को। और यहाँ पे जो होती है पिक्चर की, अगर हम देखा जाए पिक्चर की जो आउटलाइन होती है, पिक्चर की आउटलाइन ये वाली, ठीक है, तो ये होती है ब्लैक कलर की, ब्लैक कलर की जो है आपकी आउटलाइन होती है और इसके अंदर भी जो है आपका धार्मिक सेकुलर और सेकुलर चीज देखने को आपको मिलती है। अगेन आपका जो है, हाँ ठीक है, ब्लू कलर यहां पे भी देखने को आपको नहीं मिलता, ब्लू कलर आपको यहां पे भी देखने को आपको नहीं मिलता, ये भी आपको ध्यान रखना है। लिपाक्षी टेम्पल आंध्र प्रदेश, क्लियर। उसके बाद है सांची स्तूप। सांची स्तूप किसने बनवाया था? अशोक ने बनवाया था, क्लियर। मध्य प्रदेश के अंदर है ये वाला पार्ट, बिल्कुल समझ आया, ठीक है। और यहां पे जो है आपकी अनबर्न्ड ब्रिक्स देखने को आपको मिलती है, अनबर्न्ड ब्रिक्स, तो ये वाला पार्ट तो नहीं होगा, मतलब ये दोनों ही दोनों सही बनेंगे, आपका वन एंड टू बनेगा राइट आंसर, तो ये बनेगा आपका ए एंड बी, यानी कि बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। क्लियर हो गया आप लोगों को? हाँ मैं ये ठीक है, बिल्कुल किसी बच्चे ने मुझे अभी बताया है, इसके अंदर जो है आपका सिर्फ जो है मॉडर्न इंडिया का पार्ट है, मेरे से गलती से क्वेश्चन लिया गया, बट कोई बात नहीं, अगर आप यूपीएससी के अलावा भी कोई और पेपर की तैयारी कर, epfo के अलावा भी पेपर की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये क्वेश्चन हेल्प करेगा, ठीक है। हाँ मैं आगे से कंसीडर करूंगा, मेरे दिमाग से निकल गया कि हाँ इसके अंदर आपका एंशिएंट और मिडिवल इंडिया नहीं आता, इसमें सिर्फ और सिर्फ मॉडर्न हिस्ट्री है आपका। बट अगर मैंने क्वेश्चन डाल दिया है तो कोई इशू नहीं है, तो आप देख लेना, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, किसी और एग्जाम में काम आ जाएगा आपको। सो आंसर इसमें क्या बनेगा, वन एंड टू। आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा right answer, that is one and two only is the correct answer, ठीक है। तो ये आपके मूर्तियां हैं, आ, मतलब पेंटिंग्स वगैरह देखने को आपको मिलती हैं। अगला बताइए जी क्वेश्चन क्या कहेगा, अगला क्या बनेगा, हार्डेस्ट कोल जो है कौन सा है, हाईएस्ट क्वालिटी का हार्डेस्ट कोल कौन सा है। देखिए जी कोल की बात करते हैं, मैंने आपको हमेशा बताया कि कोल हमें कहाँ से मिलता है, सेडिमेंट्री रॉक से, अवसादी चट्टानों से हमें मिलता है, क्लियर। और अवसादी चट्टानें जो हैं वो चार तरीके की हैं, वो कौन कौन सी हैं मैंने हमेशा याद करवाया आपको, ए बी एल पी से आपको याद करना है। एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। सबसे अच्छी वैरायटी जो होती है एंथ्रासाइट की, सबसे बेकार वैरायटी आपकी पीट की होती है। एंथ्रासाइट में सबसे हार्डेस्ट कोल है, सबसे अच्छी क्वालिटी का कोल है, सबसे अच्छा कार्बन है, कम धुआं निकलता है, कैलोरीफिक वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन सारा उल्टा काम आपका पीट के अंदर आ जाता है, जिसके अंदर जो है आपका कैलोरीफिक वैल्यू कम होती है, धुआं ज़्यादा निकलेगा और जो है आपका कार्बन जो है बहुत ज़्यादा कंटेंट कम देखने को आपको मिलेगा। सो यहाँ पे हाईएस्ट क्वालिटी की बात चल रही है तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे आंसर क्या बनेगा आपका, एंथ्रासाइट बनेगा करेक्ट आंसर। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। क्लियर हो गया आप लोगों को जी, वन ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। चलें आगे, चलिए जी आगे, आगे देखिए जी क्या कहता है, biodiversity forms the basis for human existence in the following ways. जैविक विविधता जो होती है वो मानव अस्तित्व का आधार बनाती है, तो किस तरीके से आधार बनाती है बायोडाइवर्सिटी, जैविक विविधता। जैविक विविधता वहां पे होगी जहां पे मैंने आपको बताया था कि जहां पे रेनफॉल वगैरह जो है ठीक है, हम्म, ये ज्योग्राफी मत लगाओ, ये आप इसको आप उसमें भी कंसीडर कर सकते हैं, ये ज्योग्राफी मत लगाओ भाई, थोड़ा सा देखो यहाँ पे इन्वायरमेंटल सेक्शन भी आ सकता है। ये कॉमन क्वेश्चन है आपका, it's a common question, this is not the geography, this is not the anything, this is economy term में भी आप लेके जा सकते हो। इकोनॉमी टर्म में भी आपकी इकोनॉमी जो होती है ना, वहाँ पे इंडियन इकोनॉमी के अंदर आपके नेचुरल, नेचुरल फिनोमिना की जो इकोनॉमी होती है वो भी कंसिडर कर ली जाती है, और प्लस जो है आपका इन्वायरमेंट सेक्शन का भी पार्ट आ जाता है। फिर आप लोग पता क्या करोगे पेपर में, यार ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, लैंग्वेज बेसिस के ऊपर क्वेश्चन है, इसमें ये नहीं है कि ये ज्योग्राफी है, ध्यान रखना, ठीक है। मुझे पता है कि वहाँ पे ज्योग्राफी नहीं आती, बट फिर भी आपको कंसीडर करना है। चलिए जी, बायोडाइवर्सिटी जो है आपका जो है किस चीज़ का बेसिस बनता है, basis of human existence in the following way. यहाँ पे देखिए जी क्या बनेगा पॉइंट, देखिए बायोडाइवर्सिटी जो है आपकी सॉइल फॉर्मेशन करेगी, बिल्कुल जहाँ पे बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा होगी, रेनफॉल सब चीज़ें देखने को आपको मिलेगी, वहाँ पे आपकी मिट्टी तो बनेगी बनेगी, क्योंकि स्पीशीज़ का स्पीशीज रिचनेस देखने को आपको मिलेगी मिलेगी। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस। तो यहाँ पे दूसरा पॉइंट क्या है, सॉइल फॉर्मेशन तो करेगा ही करेगा, दूसरा है prevention of the soil erosion, मतलब क्या है कि मृदा अपरदन की रोकथाम भी करता है। बिल्कुल, जब सॉइल फॉर्मेशन होगी, जब सॉइल फॉर्मेशन होगा तो ऑब्वियसली बात है क्या होगा, सॉइल इरोजन तो देखने को आपको मिलेगा ही, प्रिवेंशन ऑफ सॉइल इरोजन तो देखने को मिलेगा। सॉइल फॉर्मेशन जो है आपका, उसके साथ क्या होगा, रिसाइकलिंग ऑफ वेस्ट, बिल्कुल वेस्ट को जो है रिसाइकल किया जाएगा और न्यूट्रिएंट्स फॉर्मेशन देखने को आपको वहां पे मिलेगी। क्लियर। और ये बायो बायोडाइवर्सिटी वाला पार्ट ना बायो के अंदर भी ये देखने को आपको मिलता है, ध्यान रखना। और चौथा है पॉलिनेशन ऑफ क्रॉप्स, ये भी आपको देखने को आपको मिलेगा। पॉलिनेशन का मतलब क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह तक जो है चीज़, अगर आप हवा पानी के साथ जो है आपके पॉलन ग्रेन्स जाते हैं from the male part to the female part, clear, तो दैट इज कॉल्ड आपका पॉलिनेशन। क्लियर हो गया आप लोगों को, समझ आया आप लोगों को? तो इसका मतलब क्या होगा कि सारे के सारे आंसर क्या बनेंगे आपके, राइट बनेंगे। आंसर इसमें one two three four is the correct answer, one two three four is the right one. Clear हो गया आप लोगों को जी, डी ऑप्शन बनेगा right answer, D option. Clear हो गया आप लोगों को, चले आगे, ठीक है। चलो जी अगला बताइए, ये स्टेटमेंट किसने दी थी, ecology is a permanent economy, ecology is a permanent economy word किसने दिया था, चिपको स्लोगन दिया था। चिपको मूवमेंट कहां पे हुई थी, 1973 में, उस टाइम पे उत्तर प्रदेश था, लेकिन आज हमारा उत्तराखंड है, उत्तराखंड में देखने को आपको मिली थी। और ये मूवमेंट जो है किसने स्टार्ट करी थी, that is the Sunderlal Bahuguna ji. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन, जिसे हम क्या कहते थे, जब वो ट्रीज को काटने आते थे तो वो क्या करते थे, ट्रीज को चिपक लेते थे, तो चिपको मूवमेंट इस तरीके से किया गया था। क्लियर, चिपको मूवमेंट क्लियर हो गया आप लोगों को, समझ आ गया आप लोगों को जी। Chipko movement is the correct answer, Chipko movement, answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, चिपको मूवमेंट। ये क्वेश्चन थोड़ा सा ध्यान से समझना है, को फोन को थोड़ा सा टेढ़ा कर लेना क्योंकि बहुत लंबा क्वेश्चन है।
देखिए जी, एस्पार्टेम जो है आर्टिफिशियल स्वीटनर होता है, क्लियर, जो मार्केट में सोल्ड होता है और इसके अंदर अमीनो एसिड होते हैं और ये हमें कैलोरीज प्रोवाइड करते हैं like other amino acid, yet otherwise ये भी यूज होते हैं लो कैलोरी स्वीटनिंग एजेंट। मतलब इसके अमीनो, इसके अंदर अमीनो एसिड तो होते हैं, कैलोरीज भी होती हैं, इसमें आपको एनर्जी भी मिलती है, लेकिन इसके अंदर लो कैलोरीज मिलती हैं in the food items. What is the basis of this, मतलब इसका रीजन क्या है, ध्यान से समझिए क्या कह रहा है। अस्पार्टेम जो है एक आपका क्या है, आर्टिफिशियल स्वीटनर है। आर्टिफिशियल स्वीटनर का मतलब ये होता है कि जो हमें, मैं इधर से पढ़ा देता हूं ताकि आपको क्वेश्चन दिखता रहे। आर्टिफिशियल स्वीटनर का मतलब ये होता है कि जब आपको जो है आर्टिफिशियली आपको एनर्जी लो, जैसे आपके वो होती है ना शुगर, शुगर फ्री गोलियां आती हैं जो येलो पैकेट में डब्बी में, तो that is called आपका आर्टिफिशियल शुगर, और उसमें ही आपका अस्पार्टेम देखने को आपको मिलता है, लो कैलोरी स्वीटनिंग एजेंट है। और इसको इसीलिए यूज़ किया जाता है क्योंकि पहली बात तो ये जो है हमारी सुक्रोज जो होती है नॉर्मल घरों में यूज़ करते हैं सुक्रोज, जिसे आप टेबल शुगर कहते हैं, केन शुगर, केन शुगर जो बनी होती है वो ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज से बनी होती है, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा शुगर, बहुत ज़्यादा मीठी शुगर होती है जो हमारे लिए डेंजरस भी होती है लॉन्ग टर्म में। तो अस्पार्टेम को हम यूज़ कर लेते हैं as a low calorie sweetening agent, क्योंकि इसके अंदर जो होता है इसके कंपैरिजन में आपकी शुगर कम होगी, स्वीट कम, स्वीट तो ये बहुत ज़्यादा होगी, इससे ज़्यादा भी स्वीट होगी, लेकिन इससे कम एनर्जी हमें मिलेगी, कम एनर्जी मिलेगी, कम, कम कैलोरीज मिलेगी, क्योंकि इसका जो होगा अस्पार्टेम का क्या हो जाता है, ऑक्सीडेशन। जब भी ऑक्सीडेशन होगा तो उसमें हमें एनर्जी जो है कम मिलेगी, कैलोरीज हमें कम मिलेगी। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो ऑक्सीडेशन होगा इसके अंदर, जिसके कारण जो है आपको कम एनर्जी देखने को आपको मिलती है। यहाँ पे ध्यान से समझना है क्वेश्चन को, ध्यान से समझिए। पेपर में आपको सीधा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनमें से आपका आर्टिफिशियल स्वीटनर कौन है, तो aspartame is the artificial sweetener. इसके अलावा भी मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि आपका सुक्रालोज, सुक्रालोज आ जाता है आपको, ठीक है, और आर्टिफिशियल स्वीटनर के, स्वीटनर के अंदर ये भी आपको याद कर लेना है। अस्पार्टेम आता है, ठीक है, और देख लेते हैं option, aspartame is as sweet as table sugar, पहली पॉइंट ही गलत हो गया यहाँ पे, वो टेबल शुगर से ज़्यादा मीठा होता है, इट इज नॉट, गलत पॉइंट। ये आपका क्या है, नॉट रेडिली ऑक्सीडाइज, गलत हो गया ये, क्योंकि ये ऑक्सीडाइज तो होता है, ये होता है, नहीं नहीं होता, होता है। When aspartame is used in the food processing, the sweet taste remains but it becomes resistant to oxidation. मैंने आपको बताया कि ऑक्सीडेशन तो होगा ही होगा, रेजिस्टेंस नहीं आएगा, गलत हो गया। Aspartame is as sweet as sugar but after ingestion in the body it is converted into the metabolites that yield no calorie. गलत पॉइंट है, इससे आपको कैलोरीज तो मिलती ही मिलती है क्योंकि क्वेश्चन में लिखा हुआ है लो कैलोरी, तो ये पॉइंट आपका गलत हो गया। तीसरा भी, aspartame is several times sweeter than the table sugar, hence food items made with the small quantities of aspartame yields yields fewer calories on oxidation. ये आपका पॉइंट बिल्कुल सही है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। समझ आया आप लोगों को? समझ आया आप लोगों को जी?
डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। क्लियर हो गया आप लोगों को जी, डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। हाँ करें आगे, only D is the correct answer. Question को थोड़ा सा समझ के पढ़ोगे ना तो आपको समझ आ जाएगा, अदरवाइज बहुत ज़्यादा मतलब चीज़ें चलती जाएंगी, आपको चीज़ें नहीं पता लगेंगी। नेक्स्ट बताइए जी, sour taste in the lemon is due to the presence of. देखिए जी, जो खट्टा स्वाद होता है नींबू का वो किसके कारण देखने को आपको मिलता है? खट्टा स्वाद जो होता है नींबू का वो होता है सिट्रिक एसिड के कारण, क्योंकि सिट्रस फ्रूट इनको कहा जाता है। सिट्रस फ्रूट और किसमें, ऑरेंजेस वगैरह के अंदर भी सिट्रिक एसिड देखने को आपको मिलता है। क्लियर। एसिटिक एसिड की बात करते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, C H three C O O H, ethanoic acid भी कहा जाता है इसको, ethanoic acid, ethanoic acid. Clear. और ये होता है विनेगर के अंदर, सिरका के अंदर देखने को आपको मिलता है। थर्ड आ गया oxalic acid. Oxalic acid tomato वगैरह में भी देखने को आपको मिलता है। जंग के निशान मिटाने को, रस्ट स्पॉट मिटाने को भी आपका ऑक्सैलिक एसिड काम आता है। फॉर्मिक एसिड जो होता है, मिथेनोइक एसिड भी इसको कहा जाता है, मिथेनोइक एसिड। क्लियर। और ये देखने को आपको मिलता है कहाँ पे, that is in the red ants, चींटियों में, चींटियों में देखने को आपको मिलता है फॉर्मिक एसिड। क्लियर हो गया आप लोगों को। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा right answer, citric acid is the correct answer, citric acid. अगला बताइए, अगला बताइए, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। क्वेश्चन बोल रहा है इंडियन पार्लियामेंट्री कमेटी बैठी थी 1893 के अंदर, अठारह सौ तिरानवे के अंदर। उसके अंदर जो है आपके दो लोग थे, सर विलियम वेडरबर्न और डब्ल्यू एस केन। इन्होंने सेटअप की थी इंडियन पार्लियामेंट्री कमेटी। ये क्यों सेटअप करी गई थी अठारह सौ तिरानवे के अंदर? एक्चुअली ये दो लोग थे ना, ये आपके इंडियंस के लिए बड़े फायदे, मतलब इंडियंस को फ़ायदा पहुंचाना चाहते थे और इंडियंस की रक्षा, इंडियंस के रू, जो कह सकते हैं आप राइट्स के लिए बात कर रहे थे, हमारे देश के राइट्स के लिए बात कर रहे थे। ध्यान रखना है आप लोगों को। हाँ बताइए इसमें आंसर क्या बनेगा? इसमें आंसर बनेगा क्या कि ये जो है आपका एक्चुअली इन्होंने जो कमेटी बिठाई थी हाउस ऑफ कॉमन के अंदर, वो इसीलिए बिठाई थी क्योंकि वो पॉलिटिकल जो है आपको रिफॉर्म्स देना चाहते थे। तो this was the main aim, यानी कि इंडियंस को जो है आपके, बताइए बताइए जल्दी, यस, इसका आंसर क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा right answer, to agitate for the political reform in the house of common. Clear, याद रखना है। सो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका, ए ऑप्शन बनेगा correct answer, yes A option, बिल्कुल। ये बिठाई गई थी आपकी कमेटी, बिल्कुल सही है। और 1885 के अंदर, 1885 के अंदर जो है हमारा, 1885 के अंदर जो है हमारा जो है क्या बना था, इंडियन नेशनल कांग्रेस बना था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इंडियन नेशनल कांग्रेस बना था और आपका ए ओ ह्यूम जो है इनको बनाने के लिए बड़े आगे थे, जो अंग्रेज थे, ए ओ ह्यूम ने बनवाया था, बिल्कुल जी। क्लियर, आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट बताइए, नेक्स्ट बताइए, अगला बताइए। क्वेश्चन आ गया आपके स्केड्यूल्स के ऊपर क्वेश्चन आ गया, ठीक है जी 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 जल्दी से जल्दी बताइए, जल्दी से जल्दी जी फटाफट क्या है। तो स्केड्यूल्स के ऊपर क्वेश्चन है। स्केड्यूल्स का मतलब क्या होता है? पहली बात तो हमारे देश की गवर्नेंस करने के लिए, गवर्नेंस करने के लिए, ठीक है, रूल्स रेगुलेशंस बनाने के लिए बात हो रही है। तो यहाँ पे बात आती है क्या, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, ये चार आपके ऐसे राज्य हैं जहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन की बात चल रही है। तो इसमें आपको बताया था कि पहले हमारे संविधान में आठ स्केड्यूल थे, अब हमारे बारह हैं। तो कौन कौन से आपके स्केड्यूल थे वो भी मैंने आपको बहुत बार बता, बता रखा है आपको। पहला स्केड्यूल किसके लिए था आपका? यूनियन एंड स्टेट्स के लिए था। दूसरा किसके लिए था आपका? आ, ये आपका आ, हाँ सैलरीज के लिए था। और तीसरा जो था शपथ के लिए था। चौथा जो है आपका किसके लिए था? राज्यसभा की सीट्स के लिए था। पांचवा जो है आपका स्केड्यूल्ड एरिया के लिए था। और छठा जो है आपका ये चार राज्यों की एडमिनिस्ट्रेशन के लिए था। क्लियर? तो आंसर इसमें पहले तो डी बनेगा। सातवां जो है आपका लिस्ट के ऊपर है जी, जो आपकी तीन लिस्ट हैं, स्टेट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट और सेंट्रल लिस्ट के बारे में। आठवां लैंग्वेजेस के बारे में। नौवां एंटी जो है आपका लैंड रिफॉर्म्स के बारे में। दसवां जो है आपका एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में। ग्यारहवां जो है पंचायत के बारे में। और बारहवां जो है आपका म्युनिसिपैलिटी के बारे में देखने को मिलता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा आपका? डी ऑप्शन बनेगा right answer, D option. Clear हो गया आप लोगों को जी? तो डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, इनकी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए बात होती है। अगला बताइए जी फटाफट। ये क्वेश्चन बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, ध्यान से समझ लोगे, पढ़ लोगे तो आंसर निकल जाएगा। क्वेश्चन को पढ़ोगे तो आंसर निकल जाएगा। ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, डेली लाइफ में आप यूज करते हो ये चीजें, डेली लाइफ में आप चीजें यूज करते हो, ये आपको बताना है जी। सीएफएल और एलईडी लैंप जो होते हैं इसके अंदर डिफरेंस क्या है? This is a compact fluorescent lamp और this is a LED lamp. आजकल हम एलईडी यूज करते हैं, पहले हम यूज करते थे सीएफएल यूज करते थे। तो पॉइंट समझिए और आंसर देने की कोशिश कीजिए, इसका आंसर क्या बनेगा, जल्दी से जल्दी बताइए इसका आंसर क्या बनने वाला है। पॉइंट देखिए जी क्या कहते हैं। To produce a light a CFL uses mercury vapour and phosphorus while an LED lamp uses the semiconductor material. ये आपका पॉइंट बिल्कुल सही है, क्योंकि जो पहले क्या होते थे सीएफएल होते थे, ये मरकरी वेपर यूज करते थे, बिल्कुल सही है जी। और एलईडी लैंप वाले जो हैं आपका सेमीकंडक्टर मटेरियल यूज करते हैं, ये भी आपका पॉइंट सही है। और सेमीकंडक्टर में मैंने आपको बताया कि हमेशा वो मेनली सिलिकॉन का यूज करते हैं, तो पहला पॉइंट आपका बिल्कुल सही है। दूसरा पॉइंट आ जाओ, the average life span of a CFL is much much longer than that of the LED lamp.
जाने के आपका क्या है कि एवरेज लाइफ जो है आपके सीएफएल की वो बहुत ज़्यादा होती है एलईडी लैंप से, ये पॉइंट गलत है। हालांकि जो है एलईडी लैंप की लाइफ बहुत ज़्यादा होती है सीएफएल से, लेकिन सीएफएल की लाइफ ज़्यादा नहीं होगी, तो दूसरा ऑप्शन आपका गलत हो गया। तीसरा आ जाओ, a CFL is less energy efficient as compare to the LED lamp. Clear, ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही है, क्योंकि एलईडी लाइफ, एलईडी जो होती है वो ज़्यादा देर तक चलती है और एनर्जी एफिशिएंट होती है, आपको कम पैसे भी लगेंगे और आपका खर्चा भी कम आएगा, ये बिल्कुल सही है। और एनर्जी ज़्यादा भी देगा कौन, एलईडी लैंप देगा, तो ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही है। तो पहला और तीसरा आपके पॉइंट सही है, दूसरा आपका पॉइंट गलत है। तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, सी ऑप्शन बनेगा right answer. Clear, C option is the correct answer, one and three is the correct answer, one and three. Clear हो गया आप लोगों को? हम्म, सी ऑप्शन बनेगा, one and three is the correct answer, C option, one and three. अगला बताइए, a unitary form of government is that in which all the powers are concentrated in the hands of. मतलब क्या है, एक आपकी एकात्मक सरकार है जिसमें आपकी सारी पावर्स किसके में, किसके पास होती हैं। देखिए दो तरीके की गवर्नमेंट होती है, एक फेडरल गवर्नमेंट होती है और एक आपकी क्या होती है, यूनिटरी गवर्नमेंट। कैरेक्टरिस्टिक्स पूछ ली जाती है तो फेडरल गवर्नमेंट की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर, जहां पे आपकी पावर जो होती है डिस्ट्रीब्यूट की जाती है, या फिर आप कह सकते हो डिवीजन ऑफ पावर, या फिर आप इसको कह सकते हो डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर। क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट का मतलब यहाँ पे ये होता है कि यहाँ पे पावर तीन जगह के ऊपर देखने को मिलती है आपकी, कहाँ पे, सेंटर में, स्टेट में और आपकी लोकल गवर्नमेंट में। लोकल में आपका पंचायत और म्युनिसिपैलिटी में पावर्स जो है ऐसे डिवाइड देखने को आपको मिलती हैं। क्लियर? सो ये होती है आपकी फेडरल गवर्नमेंट। और यूनिटी गवर्नमेंट का मतलब क्या होता है, इन तीनों में से पावर अब सीधी सीधी की सीधी किसके पास आ गई, आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आ गई। जो मेनली हम देखते हैं कब, जो आपका कंसीडर किया जाता है that is in the national emergency. National emergency के टाइम पे वो यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बन जाती है। क्लियर? तो इसमें क्या आएगा कि हमेशा आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर आएगी, तो इसका मतलब बी ऑप्शन बनेगा correct answer, B option. Clear हो गया आप लोगों को जी? बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अब आपको पेपर में ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए और थोड़ा सा मतलब पता करने के लिए कि आपसे ये पूछ लिया जाए कि अच्छा ये बताओ हमारे इंडिया में कौन सी गवर्नमेंट है। दोनों का मिश्रण है हमारे देश के अंदर। हमारे देश में है federal with strong centre. Clear? हमारे देश में फेडरल गवर्नमेंट भी है लेकिन सेंटर स्ट्रॉन्ग है, और इस चीज़ को आप क्या कहते हो, क्वासी फेडरल कहा जाता है। क्वासी फेडरल मतलब अर्धसंघीय। अर्धसंघीय का मतलब क्या है, हाफ फेडरल है हाफ आपका यूनिटरी गवर्नमेंट है, लेकिन पावरफुल सबसे ज्यादा कौन है, सेंट्रल गवर्नमेंट सबसे ज्यादा पावरफुल है। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया आप लोगों को? तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। चलिए जी अगला बताइए, अगला आंसर बताइए फटाफट क्या बनेगा। ऑयल जैपर के ऊपर क्वेश्चन है, ऑयल जैपर, ऑयल जैपर के ऊपर क्वेश्चन है। इसका मतलब क्या होता है, ये न्यूज में देखने को आपको बहुत बार देखने को मिलता है। इसका मतलब क्या होता है, ऑयल जैपर का मतलब क्या होता है, जल्दी से जल्दी बताइए।
हम्म जी, ये क्या होता है? ऑयल जैपर का मतलब क्या होता है कि जैसे आपका रिफाइनरीज होती हैं जहां पे आपका क्रूड ऑयल वगैरह यूज किया जाता है, क्रूड ऑयल वगैरह, ठीक है, जहां पे आप ऐसे कह सकते हो कि फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन चलती है, क्रूड ऑयल से पेट्रोल डीजल वगैरह बनाया जाता है, कुछ भी आप कह सकते हो। जहां पे आपकी रिफाइनरी होगी तो उसमें क्या होता है कि कई बार क्रूड ऑयल क्या करता है कि वो बाहर नदियों में बह जाता है, जिसे हम कहते हैं स्लज कहा जाता है, स्लज, ठीक है। तो स्लज से क्या होगा कि आपकी रिवर्स के अंदर दूषित हो जाएगी और रिवर्स खराब हो जाएंगी। उसमें आपका ऑयल जैपर काम किया जाता है। ऑयल जैपर काम करता है, कैसे काम करता है कि वो स्लज के ऊपर फीड करता है और वो एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड में उसको कन्वर्ट कर देता है और वो हार्मफुल नहीं होती। क्लियर? एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट कर देता है और वो हार्मफुल नहीं होती। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस। तो यहाँ पे देखिए जी क्या होता है, ऑयल जैपर क्या कहेगा, It is called, it is eco-friendly technology for the remediation of oily sludge and oil spills. Option A ही क्या बनेगा आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा। ए ऑप्शन ही आपका क्या बन जाएगा, करेक्ट आंसर बन जाएगा। This is very very important question. बिल्कुल ऑयल स्पिल्स वगैरह के अंदर ये चीजें यूज करी जाती हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, वन ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, वन ऑप्शन। क्लियर हो गया आप लोगों को, समझ आया आप लोगों को जी? ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, ए ऑप्शन। अगला बताइए, एल्गल ब्लूम रिजल्ट फ्रॉम, शैवाल के जो फैलने का क्या कारण होता है? एल्गल ब्लूम जो आप देखते हो कि जैसे नदियां होती हैं, नदी के ऊपर जो है आपका ग्रीन ग्रीन कलर का एल्गी वगैरह देखने को आपको मिल जाती है। तो ये ग्रीन एल्गी जो होती है वो किसके कारण देखने को मिलती है? एक्चुअली क्या होता है कि उस प्रोसेस को आप क्या कहते हो, यूट्रोफिकेशन कह देते हो, क्योंकि आपके नदी के अंदर जो होता है न्यूट्रिशन जो होता है, एक्सेस न्यूट्रिशन आ जाता है। अगर एक्सेस न्यूट्रिशन हो जाएगा तो यहाँ पे क्या होगा, एल्गी जम जाएगी। उस प्रोसेस को आप क्या कहते हो, एल्गल ब्लूम और, और दैट इज कॉल्ड यूट्रोफिकेशन। अब एक चीज़ बताओ, जब एक चीज़ बताओ क्या होगा जब एल्गल ब्लूम हो जाएगा, मतलब उसके ऊपर ग्रीन ग्रीनरी आ जाएगी, तो क्या होगा कि इसकी एक टर्म होती है बीओडी। बीओडी एक टर्म होती है। बीओडी का मतलब क्या होता है, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड या biological oxygen demand. Biochemical oxygen demand क्या होता है कि जब पानी होता है, पानी के अंदर प्लांट्स रह रहे हैं तो उनको भी जीवित रहने के लिए और काम करने के लिए क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए होती है। क्लियर हो गया आप लोगों को? अब क्या होता है कि बीओडी का मतलब वो हो गया कि उसकी डिमांड कितनी है उसको जिंदा रहने के लिए, काम करने के लिए। लेकिन अगर हम कहें कि वहां पे प्रदूषित प्रदूषण हो गया है, प्रदूषण का मतलब क्या हो गया कि वहां पे यूट्रोफिकेशन हो गया, एक्सेस न्यूट्रिशन आ गया, जिसके कारण जो है परत जो है उसके ऊपर जम चुकी है, लेकिन नीचे वाले प्लांट्स को न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा प्रॉपर तरीके से, सनलाइट नहीं मिल रही, लाइट नहीं मिल रही, ऑक्सीजन नहीं मिल रही। तो इसका मतलब क्या होगा, जब यूट्रोफिकेशन होगा, नीचे जो प्लांट्स होंगे उसको ऑक्सीजन बढ़, उसकी डिमांड बढ़ जाएगी या कम हो जाएगी, उसकी डिमांड बढ़ जाएगी। क्लियर? तो इसका मतलब जब भी एल्गल ब्लूम होगा, यूट्रोफिकेशन होगा, तो उसके अंदर जो प्लांट्स वगैरह होंगे तो उनकी क्या कंडीशंस क्या हो जाएंगी, बीओडी लेवल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। This is very important question, ये भी पेपर में पूछा जाता है। क्लियर? सो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर।
बायोमैग्निफिकेशन मैंने आपको याद करवाया था, जैसे सपोज फॉर एग्जांपल पेस्टिसाइड आप यूज़ करते हो फील्ड वगैरह में, पेस्टिसाइड वगैरह यूज़ करते हैं तो पानी रिवर वगैरह से जब बारिश वगैरह आती है तो पेस्टिसाइड क्या करते हैं, वो, वो सारे के सारे जो है नदियों की बहाव में नदी में गिर जाते हैं। तो क्या हो जाता है उसके अंदर जो है टॉक्सिसिटी बहुत बढ़ जाएगी। किसके अंदर? नदी के अंदर टॉक्सिसिटी बढ़ जाएगी। वहाँ पे अगर फिश रह रही हैं तो छोटी फिश, छोटी फिश खाएगी, फिर उसके बड़ी सी फिश खाएगी, इस तरीके से। अब क्या होता है कि फूड चेन का प्रोसेस आपका पानी में भी चलता है। छोटी फिश को बड़ी फिश खाएगी, बड़ी फिश को और बड़ी फिश खाएगी, और बड़ी फिश को और सबसे बड़ी फिश खाएगी। तो इसका मतलब क्या होगा कि टॉक्सिसिटी का जो लेवल है वो बड़ी फिश में सबसे ज़्यादा आ जाएगा। क्यों? क्योंकि बड़ी फिश जो है बहुत बड़ी फिशेस को खा रही है, बहुत नंबर ऑफ फिशेस को खा रही है। क्लियर? तो इससे टॉक्सिसिटी बढ़ जाएगी। अगर आप टॉक्सिसिटी बढ़ा रहे हो तो डेट इज कॉल्ड आपका बायोमैग्निफिकेशन। ध्यान से समझना, अगर आप न्यूट्रिएंट बढ़ा रहे हो तो आपका यूट्रोफिकेशन आएगा, अगर आप टॉक्सिसिटी बढ़ा रहे हो तो बायोमैग्निफिकेशन उसका पार्ट बनेगा। ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर हो गया आप लोगों को? क्लियर होना चाहिए आपके दिमाग में। और सैलिनेशन की बात आ रही है, हमारा जो ओशंस होते हैं उसकी मेनली सैलिनिटी कितनी होती है, यहाँ पे मैंने लिख दिया 35 ग्राम होती है। 35 ग्राम आपको जो है सैलिनिटी होनी चाहिए नॉर्मल पानी की, सलाइन नमक, नमक वाला पानी इतना होना चाहिए। और हमारा इंडियन ओशन है, हिंद महासागर है, जहां पे आपकी जो है सैलिनेशन ये देखने को आपको मिलती है 35 ग्राम देखने को मिलती है। क्लियर? ग्लोबल वार्मिंग का मतलब क्या होता है? What is the meaning of global warming? अब क्या होता है कि जो आपकी ग्रीन हाउस गैसेज होती हैं या इंफ्रारेड रेज हैं, वो क्या करती हैं कि धरती के ऊपर आती हैं आती हैं और आपके धरती को बहुत ज़्यादा हीट करती हैं। तो वो हीट करते हैं तो एट द एंड क्या होती है, ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग से क्या होता है कि आपका जो जितने भी ग्लेशियर वगैरह होते हैं वो पिघल जाते हैं, फ्लड्स आने की कंडीशन बन जाती हैं और मतलब ऑब्वियसली बात है स्पीशीज़ का लॉस होगा, बायोडाइवर्सिटी लॉस होगी, बहुत सारी चीज़ें देखने को आपको मिलेंगी। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा correct answer. C option is the correct answer, eutrophication. अगला बताइए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से जल्दी बताइए। अगला क्वेश्चन बताइए फटाफट। क्वेश्चन क्या कहता है, महात्मा गांधी जी के ऊपर जो है जॉन रस्किन की एक पुस्तक थी unto this last, John Ruskin ji की पुस्तक थी। इनका बहुत जो है गहरा प्रभाव पड़ा था महात्मा गांधी जी की लाइफ के ऊपर। महात्मा गांधी जी ने इस बुक से जो है क्या क्या टर्म दी थी? हाँ जी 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 बताइए बताइए, इसका क्वेश्चन का क्या कॉन्सेप्ट बनेगा? हम्म क्वेश्चन ये है, अनटू दिस लास्ट का कॉन्सेप्ट था, ये गांधी जी ने बुक पढ़ी थी जॉन रस्किन की, इससे उनको क्या मैसेज मिला था, जल्दी से जल्दी बताइए। इन्होंने यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट दिया था और इन्होंने एक कॉन्सेप्ट निकाल दिया था जिसका नाम है सर्वोदय।
गांधी जी ने इस बुक को पढ़ के एक सर्वोदय का कॉन्सेप्ट दिया था, सर्वोदय। क्लियर। आपसे पेपर में पूछा जाता है कि सर्वोदय टर्म किसने दी थी, तो गांधी जी आएगा। और गांधी जी ने वो टर्म किसको पढ़ के दी थी, इस बुक को, दैट इज जॉन रस्किन की अनटू दिस लास्ट बुक को पढ़ के। अब क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि ये जो बुक है इसके बारे में बोलता क्या है, मतलब गांधी जी बोलते क्या हैं। गांधी जी बोलते हैं सर्वोदय। सर्वोदय का मतलब सबका उदय, राइजिंग ऑफ ऑल। मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे आपके कोई कम्युनिटी के ऊपर बात नहीं है, सबका उदय, अनटचेबल्स के लिए बात नहीं, पूरी की पूरी सोसाइटी को एक एथिकल वैल्यूज के ऊपर खड़े करना, सबको बराबर लेके चलना, ठीक है। सो दैट इज कॉल्ड आपका, दैट इज कॉल्ड आपका सर्वोदय का कॉन्सेप्ट। क्लियर। तो इसका मतलब गांधी ने, गांधी जी ने यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या दिया कि हाँ, that is the good of the individual is content in the good of all, मतलब एक बंदे का जो हित है वो सबके हित में शामिल है। तो इसीलिए ये टर्म इन्होंने दी थी, सर्वोदय का कॉन्सेप्ट दिया था, व्यक्ति की भलाई सभी के हित में निहित है। तो आंसर इसमें जी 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 आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा correct answer, B option is the right one. Clear. ये महात्मा गांधी जी ने यही वर्ड यूज किया था, सर्वोदय का कॉन्सेप्ट था, that is B option is the correct answer, B option. Clear. So guys ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। और बाकी जो है अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए और बाकी जितनी भी नोटिफिकेशंस होती हैं वो मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर शेयर की जाती हैं dr vipan goyal के नाम से। यहाँ पे 1,19,000 बच्चे प्लस जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके जुड़ सकते हैं। और आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी dr vipan goyal के नाम से फॉलो कर सकते हैं। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, जैसे हम यहाँ पे क्वेश्चन डिस्कस करते हैं ऐसे ही हम चैप्टर वाइज एमसीक्यू डिस्कस करते हैं हमारे किसके अंदर, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स के अंदर। और इसके अंदर जो है आपका आईबी के लिए पांचवा पार्ट और छठा पार्ट सुबह आएगा इसके अंदर। क्लियर। आज मैं रात को रिकॉर्ड करूंगा इसके अंदर, वो आपको कल सुबह मिल जाएगा। और आज मैंने इसके अंदर इकोनॉमी वाली वीडियोस भी डाली थी, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की वीडियो डाली थी इसके अंदर। क्लियर। और दूसरा कोर्स है हमारा जीएस कोर्स। जीएस कोर्स हमारा पूरा का पूरा थ्योरी कोर्स है, इसमें हम डिटेल में थ्योरी को डिस्कस करते हैं। और इसके अंदर एक कूपन कोड है वी आई पी फाइव हंड्रेड, और इसके अंदर भी एक स्पेशल फाइव कूपन कोड है, लगा के आप डिस्काउंट ले सकते हैं, वो सभी हमारे कोर्सेज के ऊपर है। तो आप करेंगे कैसे, इन कोर्सेज को परचेज कैसे करेंगे, स्टडी आई क्यू ऐप के ऊपर। आप study I Q app download भी कर सकते हैं प्ले स्टोर से, या फिर आप study I Q dot com भी खोल सकते हैं सीधा, ठीक है, study I Q dot com अगर आप वेब पे देखना चाहते हैं, मतलब लैपटॉप पे देखना चाहते हैं। तो इन दोनों को जैसे आप खोलोगे स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आएगा होम पेज, मतलब इनमें से एक को खोलना ऑब्वियसली बात है। आपको दिखेगा यहाँ पे बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन होगा, इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, जैसे आप क्लिक करोगे तीसरे नंबर के ऊपर आपको दिखेगा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स और पांचवें छठे नंबर के ऊपर आपको दिखेगा जीएस कोर्स। क्लियर। तो जो भी आपको कोर्सेज अच्छे लगते हैं आप परचेज कर सकते हैं। क्लियर हो गया आप लोगों को, समझ आया आप लोगों को, समझ आया जी? हम्म, क्लियर हो गया आप लोगों को। So that's it, clear. So guys ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी सुबह मिलेंगे हम सुबह नौ बजे। सो गुड लक। बाकी अगर कोई भी डाउट होता है आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। So good luck guys, take care, bye bye, जय हिंद, थैंक यू सो मच।